नमस्कार, मैं हूं कपिल और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। हम बात कर रहे हैं maneka gandhi की, जो sultanpur से सांसद हैं और पूर्व केंद्रीय मंत्री भी वो रह चुकी हैं। दरअसल अपनी बेबाक राय के लिए वो चर्चा में रहती हैं और फिलहाल उन्होंने मुलाकात की है yogi adityanath से। पांच कालिदास मार्ग पर जो है वो आवास है, सरकारी आवास है yogi adityanath का, वहां पर मुलाकात करने पहुंची थी। किसानों से लेकर तमाम ऐसे मुद्दे थे जिन्होंने, जो मुद्दे उन्होंने yogi adityanath के सामने उठाए। आपको बता दें कि CM योगी से मुलाकात के दौरान बीजेपी सांसद maneka gandhi अपने चारों विधायकों के साथ क्षेत्र और जनपद से संबंधित जो उनकी कई अहम मांगे थी वो उन्होंने रखी, जिनमें से आपको कुछ मांगे बता दें। पहले तो वो चाहती है कि sultanpur में एक करोड़ पंद्रह लाख की सांसद निधि से बन रहे आधुनिक चिकित्सालय में पशु चिकित्सा के साथ साथ देखभाल के लिए बाकी जो उपकरण हैं उनके लिए चौवन लाख रुपए समेत पशुओं के डॉक्टर की उपलब्धता भी सुनिश्चित हो। जिस तरीके से अगर maneka gandhi की बात करी जाए तो वो जानवरों के लिए काफी कुछ करती रहती हैं और इसके लिए भी उनका खासा नाम पहले से ही पॉपुलर है। अगर गोलाघाट स्थित गोमती नदी की बात करी जाए तो पुराने पुल के बराबर एक और पुल के निर्माण का भी उन्होंने प्रस्ताव रखा है। उसके साथ साथ अगर बात करी जाए तो जिला अस्पताल, ट्रॉमा सेंटर और 100 बेड के बीरसिंहपुर अस्पताल के लिए रेडियोलॉजिस्ट, एनेस्थीसिया के साथ साथ और विशेषज्ञ डॉक्टर और स्टाफ मिल पाए, इसको लेकर उन्होंने बात करी है। उसके साथ साथ आपको बता दें कि सराय गोकुल और उसके पास के जो गांव है सदर तहसील में शामिल करने के लिए भी उन्होंने बात रखी। इस तरीके की वो तमाम जो है वो बातें रखती हुई नजर आई हैं। हालांकि इस बारे में कोई जानकारी प्राप्त नहीं हो पाई है कि yogi adityanath ने इसके जवाब में क्या कहा है, लेकिन जिस तरीके से लगातार sultanpur से सांसद जो maneka gandhi हैं वो यूपी के विकास के लिए काम कर रही हैं, कहीं ना कहीं ये दिखाता है कि आने वाले वक्त में जब 2024 का लोकसभा चुनाव आएगा तब उन्हें जीतने में काफी आसानी होगी, सरकार को कहीं ना कहीं आसानी होगी। और इस मुद्दे पर अब बाकी आपका क्या कहना है कि जिस तरीके से sultanpur से सांसद maneka gandhi लगातार यूपी के विकास के लिए, देश के विकास के लिए काम कर रही हैं, क्या वो आने वाले वक्त में यूपी में भाजपा की सरकार बनाने में काफी अहम साबित होगा? तमाम सीटें जो हैं, 80 सीटें बताई जाती हैं लोकसभा की हैं, उसमें से कितनी सीटें एक बार फिर से भारतीय जनता पार्टी जीत पाएगी? कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिलहाल देखते रहिए NEXT9NEWS। इस खास पेशकश में इतना ही। नमस्कार।